Hello everyone, welcome to my YouTube channel. पिछले कल हिमाचल प्रदेश में कैबिनेट मीटिंग हुई और उस कैबिनेट मीटिंग में डिसाइड हुआ कि हिमाचल प्रदेश का जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है उसमें जो इंजीनियरिंग स्टाफ है टोटल 26 एम्प्लॉयज़, तो उनको एब्जॉर्ब कर दिया जाएगा और उनको कहाँ भेजा जाएगा, पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट PWD, जल शक्ति विभाग में, फिर HPSIDC में और Himachal Pradesh state electricity board और Himachal Pradesh power corporation limited. तो यहाँ पे इनको ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। हम ये पहली बार भी नहीं देख रहे हैं, अगर आप मेरे चैनल को रेगुलरली फॉलो करते होंगे तो एक न्यूज़ मैंने आपको कुछ सात आठ महीने बताई, महीने पहले बताई थी, जहाँ पे जो रूरल डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट है तो उसमें से कुछ कुछ जो एम्प्लॉयज़ रहते थे इंजीनियरिंग मतलब स्टाफ से, तो उनकी सर्विसेज को वहाँ से ख़त्म करके उनको जो प्रधानमंत्री सिंचाई योजना स्टार्ट हुई थी टू पॉइंट ओ, तो वहाँ पे उनको जो है वो ट्रांसफ़र कर दिया था, मर्ज कर दिया था उनकी सर्विसेज को। बाकी उनको जो वहाँ पे बेनिफिट मिलते थे वो सारे उनको वहाँ भी मिलेंगे। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे भी हो चुका है। तो इसके बाद ऐसा है कि मतलब हम एक हर एक डिपार्टमेंट के ऊपर बात करते हैं, जैसे कि PWD है, तो PWD डिपार्टमेंट 2018 के बाद डायरेक्ट रिक्रूटमेंट अभी तक नहीं आई है। 2023 आपको पता है कि स्टार्ट हो चुका है। जल शक्ति विभाग, इनमें भी इन्होंने भी मतलब कोई बड़ी भर्ती नहीं निकाली है पिछले तीन चार सालों में। HPSIDC में भी हमें दस पंद्रह वैकेंसीज देखने को मिल जाती थी हर दूसरे साल, लेकिन सोलह सत्रह के बाद अब इस डिपार्टमेंट ने भी अपने हाथ खड़े कर दिए हैं कि अब हम नहीं भर सकते कोई भी वैकेंसी। उसके बाद Himachal Pradesh state electricity board, तो इनके पास अच्छी खासी वैकेंसीज है। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट की भी अगर मैं बात करूं तो इनका कहना है कि हमें सिविल इंजीनियरिंग से रिलेटेड फ़िलहाल वैकेंसीज भरने की कोई ज़रूरत नहीं है। Himachal Pradesh power corporation limited की आपको पता है कि 2021 में वैकेंसीज निकली थी, फरवरी 2021 में एग्ज़ाम हुआ था। तो उसके बाद भी कुछ वैकेंसीज बचती हैं, ऐसा नहीं है कि वैकेंसीज बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन फ़िलहाल अभी आपको पता है कि मुझे मतलब ये वैसे डिपार्टमेंट है टी सी एल, पी सी एल, इनमें आपको दो तीन साल बाद जो है वो दस पंद्रह बीस वैकेंसी देखने को मिल जाती हैं। ये निकाल देते हैं वैकेंसीज, ये नहीं करते हैं जल शक्ति विभाग की तरह, PWD डिपार्टमेंट की तरह, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड की तरह की वैकेंसी होने के बाद भी वैकेंसीज को नहीं निकाला जाता है। तो कुछ इस तरह से टोटल सिस्टम है। अब देखते हैं कि कितने जल्दी ये डिपार्टमेंट जो है वो डायरेक्ट रिक्रूटमेंट को निकालते हैं, क्योंकि PWD डिपार्टमेंट भी जो आरटीए लगाते हैं, जैसे कि असिस्टेंट इंजीनियर के तो रिप्लाई नहीं दिया जाता है, प्रमोशन होती रहती हैं। जल शक्ति विभाग का भी वही हाल है। इंटरनली पता नहीं क्या क्या यहाँ डिपार्टमेंट में चला हुआ है, किस किस को प्रमोशन दी जा रही है।
आरटीआई वगैरह में फ्लक्चुएशन देख, देखने को मिलती है, कभी कुछ रिप्लाई आता है, कभी कुछ रिप्लाई आता है। तो इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो अलग से बनाएंगे, आपको बताएंगे। कुछ नए जो व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े होते हैं तो उनको इन चीज़ों के बारे में समझ नहीं आता है कि हम क्या यहाँ पे बोलते हैं, क्योंकि जो रेगुलरली देखते रहते हैं उनको पता है कि यहाँ पे किस तरह की वीडियो मैं आपको रेगुलरली प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। तो उस वीडियो में हम बात करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।